दोस्तों, हम Google Pay se किसी को भी बैलेंस कैसे ट्रांसफ़र करें, हमें किसी को भी पैसे भेजने हैं और हम उसके Mobile Number के द्वारा उसको पैसे भेज सकते हैं। आज मैं Google Pay से बताऊंगा कि किस तरह से आप किसी भी नंबर पर पैसे भेज सकते हैं, यानी कि ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके पास एक गूगल ऐप्स होना चाहिए, यानी Gpay, जो कि आपको जो कि आपको फ्री में प्ले स्टोर से मिल जाता है। तो यहां पर इस पर क्लिक कर लीजिए और एक बार आपका बैंक अकाउंट इससे जुड़ जाना चाहिए। एक बार आपका जो अकाउंट है, प्रोफाइल है, वो Google Pay पर बन जानी चाहिए, यानी कि आपका बैंक अकाउंट जुड़ जाना चाहिए, जिससे आप पैसे किसी को भी ट्रांसफ़र करेंगे। उसके बाद आपको पैसे भेजने हैं। मान लीजिए कि किसी को पैसे भेजने हैं, मोबाइल रिचार्ज करना है, बिल का पेमेंट करना है, गैस का, इलेक्ट्रिसिटी का, या किसी को स्कैन करके पेमेंट करनी है, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में बताऊंगा किसी भी Mobile Number par paise kaise transfer करें। तो यहां पर आप देख रहे हैं दूसरे नंबर पर पे कॉन्टैक्ट लिखा हुआ है, यानी कि आपके फ़ोन में जितने भी कॉन्टैक्ट हैं उन पर आपको पैसे भेजने की आज़ादी है, आप उस पर पैसे भेज सकते हैं। या किसी को भी अगर आपको पैसे भेजने हैं तो उसका नंबर पहले अपने मोबाइल फ़ोन में ऐड कर लीजिए और उसको पैसे भेजे जा सकते हैं। चलिए देखते हैं किसी को भेज के। तो यहाँ पर ये कुछ नंबर हैं जिन पर मैं पैसे भेजूंगा। तो यहाँ पर मैं मान लीजिए एक नंबर ले लेता हूँ जिनको मैं हमेशा पैसे भेजता हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने आज की डेट में पेमेंट करी है पाँच सौ रुपये की। अब मैं इन्हें पैसे भेजना चाहता हूं, तो ये नंबर सेलेक्ट हो गया। अब मैं क्या करूंगा, यहां पर पे का ऑप्शन है, मैसेज का है, तो मैसेज टाइप करूंगा तो केवल मैसेज जाएगा। पे टाइप करूंगा तो ऑप्शन खुल के आ जाएगा कि मुझे इनको कितने रुपए भेजने हैं। यहां पर मैं डेमो कर रहा हूं तो मैं इनको एक रुपये भेजता हूं। यहां पर कुछ मैं मैसेज भी लिख सकता हूं कि मैंने भेजा है, यानी एक्स वाई जेड। तो यहां पर एक रुपये मैं भेज रहा हूं और यहां पर आप नीचे की तरफ देख रहे होंगे कि बैंक अकाउंट भी आ गया है और पेमेंट भी करनी है। तो आपके अकाउंट में पैसे होने चाहिए, उसके बाद पेमेंट हो जाएगा। यहां पर हमें क्लिक करना है, क्लिक करते ही हमारा यूपीआई पिन यहां पर डालना है और उसके बाद एक रुपये इस नंबर पर चले जाएंगे।
तो आपने देखा कि यहाँ पर मैंने नंबर डाल दिया है, यानी यूपीआई पिन, और मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। आपका इंटरनेट ऑन होना चाहिए और आपका जीपीएस लोकेशन ऑन होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने कर दिया और अब ये पेमेंट ट्रांसफ़र हो रही है। नीचे ये मैसेज दिखा रहा है और यहाँ पर ये पेमेंट कंप्लीट हो गई। तो ये देखिए, पाँच सौ रुपये मैंने सुबह भेजे थे और यहाँ मेरा मैसेज भी आ गया। तो यहाँ पर एक रुपये मैंने पेमेंट कर दिया है। आपको मैं पास से दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से किसी भी नंबर पर रुपए भेजे जा सकते हैं। और इसकी अगर पूरी डिटेल है तो ये पूरी इसकी और इस तरीके से इसकी ये पूरी डिटेल भी आप देख सकते हैं। मान लीजिए सामने वाला कहता है कि उन्होंने कोई पैसे रिसीव नहीं किए, तो ये सारी डिटेल आपके काम आ सकती है बैंक में जाकर पूछने की। तो इस तरीके से Google Pay के द्वारा कहीं भी आप पैसे भेज सकते हैं किसी भी Mobile Number पर। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।